जय शिव शंकर। राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? सावन माह भगवान शिव जी को समर्पित होता है। इस माह में भगवान शिव की आराधना से व्यक्ति के सभी कष्ट दूर हो जाते हैं। यह माह भगवान शिव जी को बहुत अधिक प्रिय है। इस माह में भगवान शिव जी का विशेष रूप से पूजन तो किया जाता ही है, साथ ही सावन के सोमवार का व्रत भी रखा जाता है। शिव पुराण के अनुसार जो भक्त पूरी श्रद्धा और विश्वास के साथ विधि पूर्वक सावन सोमवार का व्रत करते हैं, भगवान भोलेनाथ उनके सभी कष्टों को दूर करते हैं और मनचाहा वरदान प्रदान करते हैं। दोस्तों, सावन माह के सोमवार के दिन पूजन और व्रत के साथ ही खान पान का भी विशेष ध्यान रखना चाहिए। शास्त्रों में कुछ ऐसी चीजों के बारे में बताया गया है जिन्हें सावन माह में और खास तौर पर सावन माह के सोमवार के दिन भूलकर भी नहीं खाना चाहिए। आपने सावन सोमवार का व्रत रखा है या नहीं भी रखा और आप भोलेनाथ के भक्त हैं तो भी आपको सावन माह के सोमवार के दिन इन चीजों का भूल कर भी सेवन नहीं करना चाहिए। शास्त्रों के अनुसार जो व्यक्ति सावन माह के सोमवार के दिन इन चीजों का सेवन करते हैं उन्हें व्रत और पूजन का पूर्ण फल प्राप्त नहीं होता। साथ ही महादेव भी आपसे क्रोधित हो सकते हैं। जो व्यक्ति इन चीजों का सेवन करते हैं वह घोर पाप के भागी बनते हैं और उन्हें जीवन में कई दुखों का सामना करना पड़ता है। तो आइए दोस्तों जानते हैं महादेव के भक्तों को सावन सोमवार के दिन किन चीजों का सेवन भूल कर भी नहीं करना चाहिए और अगर आपने व्रत रखा है तो ऐसी कौन सी चीजें हैं जो आप खा सकते हैं। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं कि भोलेनाथ के जिन भक्तों ने सावन सोमवार का व्रत रखा है या नहीं भी रख पाए हैं तो भी उन्हें किन चीजों का सेवन नहीं करना चाहिए। सावन सोमवार के दिन दूध का सेवन नहीं करना चाहिए। शास्त्रों के अनुसार भोलेनाथ को दूध बहुत प्रिय है। दूध से भोलेनाथ का अभिषेक किया जाता है, इसलिए भोलेनाथ के भक्तों को सावन माह में खासकर सावन के सोमवार के दिन दूध का सेवन नहीं करना चाहिए। वैज्ञानिक दृष्टिकोण से सावन बरसात का मौसम होता है और इस मौसम में कीड़े मकोड़े बहुत बढ़ जाते हैं और घास में कीड़े मकोड़े होते हैं। जब गाय भैंस इसे घास को खाती हैं तो उनके शरीर में भी कीड़े मकोड़े चले जाते हैं, जिससे दूध दूषित हो जाता है और इस मौसम में दूध का सेवन करने से कई रोग लग जाते हैं, इसलिए सावन सोमवार के दिन दूध का सेवन ना करें। सावन सोमवार के दिन मांस, मछली, लहसुन, प्याज का भी सेवन नहीं करना चाहिए। शास्त्रों के अनुसार यह तामसिक चीजें हैं। जब इन चीजों का सेवन किया जाता है तो मन में बुरे विचार आते हैं, व्यक्ति दुर्व्यसनों में फंसता है, गलत चीजें करता है। तामसिक विचारों से सावन माह के सोमवार के दिन खास तौर पर दूर रहना चाहिए।
धार्मिक मान्यताओं के अनुसार जिन व्यक्तियों के विचार तामसिक होते हैं, जो दूसरों के लिए मन में बैर रखते हैं या जिनके मन में बुरे विचार आते हैं, भगवान भोलेनाथ कभी भी उनसे प्रसन्न नहीं होते। इसलिए सावन माह में प्याज, लहसुन, मांस, मछली, मदिरा इत्यादि से हमेशा दूरी बनाकर रखनी चाहिए। सावन के सोमवार के दिन हरी पत्तेदार सब्जियां जैसे कि पालक, धनिया, पुदीना या मूली के पत्ते, अरबी के पत्ते ऐसी चीजें नहीं खानी चाहिए, क्योंकि इन पत्तेदार सब्जियों में कीड़े मकोड़े लग जाते हैं। और अगर इन पत्तों को सही प्रकार से साफ नहीं किया गया और गलती से यह कीड़े मकोड़े आपके भोजन में आ गए और आपने इनका सेवन कर लिया तो आपके व्रत और भोजन विफल हो जाएंगे। आपको उनका फल प्राप्त नहीं होगा, साथ ही महादेव भी आपसे क्रोधित हो सकते हैं। वैज्ञानिक दृष्टिकोण से भी पत्तेदार सब्जियों में बैक्टीरिया इस मौसम में बहुत बढ़ जाते हैं और इन्हें खाने से पेट में बीमारी होने की भी आशंका रहती है। इसलिए सावन सोमवार के दिन भूलकर भी हरी पत्तेदार सब्जियों का सेवन ना करें। इनके साथ ही आपको जामुन और आम का सेवन भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि जामुन और आम में बहुत छोटी छोटी सुड़ियां पड़ जाती हैं जिन्हें आसानी से देखा नहीं जा सकता और इनका सेवन करने से भी आपको जीव हत्या का पाप लग जाएगा। इसलिए आज के दिन जामुन और आम का सेवन भी ना करें। साथ ही आज के दिन बैंगन का सेवन ना करें। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार बैंगन को अशुद्ध माना जाता है और सावन माह में खासकर सावन के सोमवार के दिन बैंगन का सेवन वर्जित होता है। मांस मदिरा के अलावा तंबाकू और सिगरेट का भी सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि जो व्यक्ति इन चीजों का सेवन करते हैं कभी भी उन्हें भोलेनाथ की कृपा प्राप्त नहीं होती। इसलिए भोलेनाथ की कृपा प्राप्त करने के लिए इस दिन आप तंबाकू और सिगरेट का भी सेवन ना करें। शास्त्रों के अनुसार सावन माह में खासकर सावन सोमवार के दिन मूली और मसूर की दाल का सेवन भी नहीं करना चाहिए। साथ ही आज के दिन बासी भोजन और जला हुआ भोजन ना करें। आज के दिन बासी और जला हुआ भोजन करने का मतलब है कि आप तामसिक भोजन कर रहे हैं। ऐसा करने से पाप लगता है। सोमवार का दिन भगवान भोलेनाथ के साथ ही चंद्रदेव से भी संबंधित होता है, इसलिए सावन सोमवार के दिन शनि देव से जुड़ी हुई चीजें जैसे कि काले तिल, काली उड़द या फिर काली मिर्च का सेवन ना करें। दोस्तों, अगर आपने सावन सोमवार का व्रत रखा है या नहीं भी रखा तो भी आपको इन चीजों का सेवन नहीं करना है। दोस्तों, आइए अब जानते हैं कि अगर आपने सावन सोमवार का व्रत करा है तो इन चीज़ों के अलावा और ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जिनको, जिनका आपको आज के दिन सेवन नहीं करना चाहिए? व्रत रखने वाले भक्तों को आज के दिन सरसों के तेल का भी सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि सरसों का तेल तामसिक पदार्थ माना जाता है और व्रत में सरसों के तेल का सेवन नहीं किया जाता। अगर आपके घर में लाल मिर्च सरसों के तेल में पीसी जाती है तो आप आज के दिन लाल मिर्च का सेवन भी ना करें। व्रत रखने वाले सादा नमक ना खाएँ। आप व्रत का नमक यानी कि सेंधा नमक खा सकते हैं। आप बाजार की कोई भी डिब्बा बंद चिप्स वगैरह या ड्रिंक्स वगैरह का सेवन ना करें। आज के दिन घर पर बना हुआ सात्विक भोजन ग्रहण करें। आज के दिन ज़्यादा मिर्च मसाले का सेवन भी ना करें। ऐसा करना आपके स्वास्थ्य के लिए हानिकारक हो सकता है। दोस्तों, भोलेनाथ भोले भंडारी हैं। भोलेनाथ को प्रसन्न करने के लिए सावन सोमवार का जो ये व्रत रखा जाता है, यह सभी व्रतों में सबसे सरल व्रत होता है, क्योंकि इस व्रत में कितनी भी बार फलहार किया जा सकता है और एक समय भोजन किया जा सकता है। सावन सोमवार के व्रत में संध्या काल जब सूर्यास्त हो जाए, उसके 45 मिनट के बाद जब प्रदोष काल समाप्त हो जाए, तब आप भोजन कर सकते हैं। आप भोजन में अन्न ग्रहण कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रखें रोटी का सेवन ना करें, क्योंकि रोटी कच्ची होती है और अशुद्ध मानी जाती है, इसलिए व्रत में पूड़ी या फिर पराठे का ही सेवन करें। सब्जी में मूली, बैंगन और हरी पत्तेदार सब्जियों को छोड़कर आप कोई भी सब्जी खा सकते हैं। दिन भर फलहार में आप सिंघाड़ी, कूटू, सवा के चावल या फिर साबूदाने से बने व्यंजन खा सकते हैं। लेकिन ध्यान रखें, अन्न का सेवन आप संध्या काल यानी कि प्रदोष काल समाप्त होने के पश्चात ही केवल एक समय कर सकते हैं। बेसन, सूजी, गेहूं का आटा, चावल, मक्का, सभी प्रकार की दालें, राजमा, चने वगैरह, मटर, ये सभी अन्न होते हैं, तो इनका केवल आप संध्या काल के बाद एक समय ही सेवन कर सकते हैं। दिन भर इन चीजों का सेवन ना करें। दिन में केवल आप वही मिठाई खा सकते हैं जिनमें अन्न ना मिला हो, जैसे कि सोन पपड़ी है, बेसन के लड्डू, बूंदी के लड्डू, ये सभी अन्न से बनते हैं, तो इनका आप दिन के समय सेवन ना करें। व्रत में हो सके तो शुद्ध घी का ही भोजन ग्रहण करें। ध्यान रखें, सरसों के तेल का भोजन आपको ग्रहण नहीं करना। भोजन में हींग नहीं डालनी, खटाई नहीं डालनी, गरम मसाले का भी सेवन नहीं करना। रात को जब आप अन्न का भोजन ग्रहण करें तब भी आपको सादा नमक नहीं खाना। रात का भोजन भी आपको सेंधा नमक में ही बनाना है। आइए दोस्तों, आप जानते हैं कि शरीर को स्वस्थ रखने के हिसाब से सावन सोमवार के व्रत के दिन आपको क्या खाना चाहिए।
आपको हेल्दी ड्रिंक के साथ दिन की शुरुआत करनी चाहिए। इससे आप पूरे दिन एनर्जेटिक रहेंगे। व्रत में अक्सर शरीर में पानी की कमी हो जाती है, इसलिए जूस, स्मूदी, नींबू पानी, नारियल पानी से दिन की शुरुआत करें। इससे आप खुद को हेल्दी रख सकते हैं। व्रत के दौरान आपको डाइट में किसी भी वक्त मुट्ठी भर सूखे मेवे ज़रूर शामिल करने चाहिए। इससे शरीर को कमज़ोर होने से बचा सकते हैं और पेट भी काफ़ी देर तक भरा रहेगा। ड्राई फ्रूट्स खाने से शरीर को एनर्जी मिलती है। रात को भोजन करते समय आप आलू, लौकी, कद्दू, अरबी की सब्ज़ी बनाकर खा सकते हैं। इन सब्जियों को शुद्ध सात्विक आहार माना जाता है। आप इन्हें घी और जीरे में छौंक कर बना सकते हैं। हरी मिर्च, सेंधा नमक का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इन्हें खाने से स्वाद भी मिलेगा और आपके शरीर को ज़रूरी पोषक तत्व भी मिलेंगे। सावन सोमवार के व्रत में आप अधिक से अधिक फलों का सेवन करें। आप केला, सेब, संतरा, अनार जैसे फल खा सकते हैं। इससे आप शरीर को डिहाइड्रेशन से बचा सकते हैं और आपका पेट भी भरा रहेगा। ध्यान रखें, आज के दिन खाली पेट चाय ना पिएं, इससे आपको जलन हो सकती है। खाली पेट चाय पीने से ज़्यादा देर भूखा रहने से सिर दर्द और उल्टी होने की भी आशंका रहती है, इसलिए थोड़ी थोड़ी देर पर कुछ खाते रहें। आज के दिन ज़्यादा तला भुना ना खाएँ, वरना इससे सीने में जलन, गैस और पानी की कमी पैदा हो सकती है। ये है कुछ हेल्थ से जुड़े हुए टिप्स। दोस्तों, कुछ भी खाने से पहले भोलेनाथ को भोग लगाने के पश्चात ही आप भोजन ग्रहण करें। ऐसा करने से भोलेनाथ की असीम कृपा प्राप्त होती है। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक कर अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें। और भी यूजफुल वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएँ। और भोलेनाथ की कृपा प्राप्त करने के लिए कमेंट बॉक्स में जय शिव शंकर, जय भोलेनाथ ज़रूर लिखें। Thanks for watching. Radhe Radhe, जय शिव शंकर।